अपने chapter chemical reaction and equations में बात करेंगे balancing a chemical equation में कुछ एग्जांपल्स की। कुछ नॉर्मल एग्जांपल्स हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं पहले। आज हम लोग जो बात करेंगे उससे आगे कुछ और एग्जांपल्स लेकर के। तो पहला एग्जांपल लिया हमने F E H two O के साथ रिएक्ट करके बनाता है F E three O four plus hydrogen gas. इसके लिए फिर से हम लोगों को क्या करना होगा, सबसे पहले एलिमेंट का नाम, number of atom reactant side के और number of atom product side पे, इसको हम लोग सबसे पहले लिख लेंगे। तो हमारे पास यहाँ पे है आयरन, हमारे पास यहाँ पे है हाइड्रोजन और हमारे पास है ऑक्सीजन। हम लोग यहाँ पे देखें H two O, H two O बना हुआ है हाइड्रोजन के दो एटम से और ऑक्सीजन के एक एटम से। तो यहाँ पर हम अगर देखें तो ये जो एरिया है हमारा रिएक्टेंट साइड है और ये जो एरिया है हमारा प्रोडक्ट का साइड है। तो हम इसमें नंबर ऑफ एटम्स यहाँ अलग लिखेंगे और प्रोडक्ट में नंबर ऑफ एटम हम अलग लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ बात करें तो हमारे पास नंबर ऑफ एटम है एक, हाइड्रोजन के एटम है दो और ऑक्सीजन का एटम है एक। इसी तरीके से हम नोट कर लेंगे <clears throat> प्रोडक्ट में। प्रोडक्ट में अगर हम देखें तो हमारे पास आयरन है तीन, आयरन यहाँ पे तीन है और ऑक्सीजन है चार और हाइड्रोजन है दो। इस तरह से हम लोग नंबर ऑफ एटम अलग-अलग रिएक्टेंट साइड में और प्रोडक्ट साइड में लिख लेते हैं। इसके बाद फिर वही हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि हिट एंड ट्रायल मेथड हम लोग यूज़ कर रहे हैं बैलेंस करने के लिए। तो हम लोग क्या करेंगे, शुरू करेंगे अपना ट्रायल। यहाँ आयरन वन है, कोशिश करेंगे कि हम लोग सबसे पहले मेटल को, या मेटल में हो या कोई एक हैवी यहाँ पे कंपाउंड हो काफ़ी सारे, अ, एटम्स के साथ, उसको सबसे पहले कोशिश करेंगे कि हम लोग बैलेंस कर लें। तो यहाँ पे हमारे पास आयरन है, आयरन का यहाँ पे हमारे पास एक एटम है, यहाँ पर तीन है। सिंपली अगर हम इस साइड में तीन का मल्टीप्लाई कर दें तो हमारे पास टोटल आयरन के तीन हो जाएंगे रिएक्टेंट साइड में और टोटल तीन एटम हो जाएंगे प्रोडक्ट साइड में। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, और हमने पहले ही बताया था कि जो भी हमें यहाँ पे करना होगा मल्टीप्लाई वो हम इस साइड में करेंगे आयरन के, या जहाँ भी है जो भी हमारे पास यहाँ कुछ लिखा होगा वहाँ इसके सामने। और इसके लिए एक तरीका बताया गया है, एनसीईआरटी में भी, कि हम इसको एक बॉक्स में बंद कर देते हैं। क्या करते हैं? एक बॉक्स में बंद कर देते हैं। ये उनके लिए है जो बिगनर्स हैं, धीरे-धीरे आप लोग देख करके खुद ब खुद सीखेंगे। लास्ट एग्जांपल में हम आपको बताएंगे डायरेक्ट देख करके रिएक्शन करना, क्योंकि ये प्रोसेस है हमारे पास, इसलिए हमें इस मेथड को फॉलो करना पड़ रहा है। तो देखेंगे ये बॉक्स बना देते हैं हम, ताकि इसमें हमें छेड़छाड़ नहीं करनी, क्योंकि ये फॉर्मूले के लिए अगर हमने यहाँ पे कुछ भी मल्टीप्लाई किया तो हमारा पूरा का पूरा फॉर्मूला चेंज हो जाएगा। तो हमें यहाँ पे मल्टीप्लाई नहीं करना है, हमें मल्टीप्लाई करना है इसके सामने जो भी एटम, मॉलिक्यूल, जो भी एलिमेंट हो, मॉलिक्यूल हो या कंपाउंड हो, हमें बस उनके सामने मल्टीप्लाई करना है। तो इस तरह से हम देखें तो यहाँ आयरन में हमने थ्री का मल्टीप्लाई किया है रिएक्टेंट साइड में, तो हम लोग यहाँ तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब हमारा आयरन यहाँ पे बैलेंस हो चुका है। फिर हम लोग देखेंगे हाइड्रोजन के लिए, हाइड्रोजन दो यहाँ भी और हाइड्रोजन दो यहाँ भी, तो हाइड्रोजन के लिए हमारे पास दो और दो यहाँ पे है एटम, तो इसलिए हमें इसमें कोई परेशानी नहीं है, ये भी हमारा बैलेंस्ड हो गया। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन यहाँ पर एक है, रिएक्टेंट साइड में ऑक्सीजन एक है, जबकि प्रोडक्ट साइड में ऑक्सीजन कितने हैं, चार ऑक्सीजन है। अब यहाँ पे हमको पता ही है, अगर यहाँ पे एक है, अगर हम इस साइड में फोर से मल्टीप्लाई कर दें तो हमारे पास चार एटम ऑलरेडी हो जाएंगे। तो हम यहाँ पे फोर से मल्टीप्लाई कर दें, यहाँ पर फोर से मल्टीप्लाई कर दें, फोर से मल्टीप्लाई करते ही यहाँ पे ऑक्सीजन चार हो गया और यहाँ पर भी ऑक्सीजन चार है, लेकिन इसके साथ हाइड्रोजन भी जुड़ा हुआ है, तो हाइड्रोजन यहाँ पे आठ एटम हो गया, यानी टोटल नंबर ऑफ एटम हो गए, क्योंकि जो भी यहाँ पर लिखा हुआ है फॉर्मूले में हमारे पास, यहाँ पे जो भी नंबर लिखा हुआ है हम इसका मल्टीप्लाई करते हैं किसके साथ, जो भी फ्रंट पे आएगा उसके साथ। तो टू फोर जा एट, यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ हाइड्रोजन हो जाएंगे अब एट। तो रिएक्टेंट साइड में टोटल नंबर ऑफ हाइड्रोजन हो गए एट। तो हमारे पास यहाँ पे दो हाइड्रोजन है, यहाँ पर एट हाइड्रोजन है। तो इसके लिए हमें यहाँ रिएक्टेंट साइड में हाइड्रोजन के लिए यहाँ अगर हम फोर से मल्टीप्लाई कर दें तो प्रोडक्ट साइड में भी हमारे पास हाइड्रोजन हो जाएगा एट। तो हमें यहाँ पे हाइड्रोजन में फोर से मल्टीप्लाई करना है। तो इस तरह से करने के बाद हमारे पास देखें तो आयरन है तीन, हाइड्रोजन है आठ और ऑक्सीजन है चार। तो अगर हम देखें <clears throat> तो हमारा यहाँ पे इक्वेशन हो गया। अगर हम नेट रिएक्शन लिखें तो नेट रिएक्शन अगर लिखें, हम यहाँ नीचे लिख देते हैं, नेट रिएक्शन की अगर हम बात करें तो नेट रिएक्शन हमारे पास आएगा three F E plus four H two O ये देगा हमें F E three O four plus four H two. तो इस तरह से हमारे पास ये नेट रिएक्शन बनती है। एक बार रीचेक कर लेते हैं फाइनल स्टेज में। तीन आयरन यहाँ पर है हमारे पास, तीन आयरन हमारे पास यहाँ पर है, एट हाइड्रोजन हमारे पास यहाँ पे, two into four eight hydrogen यहाँ पर है, एट हाइड्रोजन हमारे पास यहाँ पर है, ऑक्सीजन यहाँ पे हमारे पास चार है, ऑक्सीजन हमारे पास यहाँ पर चार है। इस तरह से हम एक रिएक्शन को बैलेंस करते हैं। अब हम लोग इसके बाद नेक्स्ट एग्जाम्पल को देखेंगे, आप लोग चाहे तो नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल हम लोग लेंगे C A C O three plus H C L gives C A C L two plus C O two plus H two O. ये हमारा इक्वेशन है। यहाँ पर अब फिर से वही मेथड हम लोग यूज करेंगे। अभी हम लोग इसको चाहें तो डायरेक्ट भी कोशिश कर सकते हैं, हिट एंड ट्रायल, हिट करें, ट्रायल करते रहें और हमारा इक्वेशन सॉल्व हो जाएगा। एक लास्ट इसको स्टेप से करके देख लेते हैं। सबसे पहला काम हमें एलिमेंट के नाम, सबसे पहले तो हमें ये आना चाहिए कि एलिमेंट हैं कितने। तो अगर हम रिएक्टेंट साइड को देख रहे हैं जो कि रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो यहाँ पे देखें तो हमारा ये पूरा का पूरा जो कंपाउंड है वो बना हुआ है कैल्शियम से, कार्बन से और ऑक्सीजन से। क्योंकि हमें पता है अगर हमारे पास कोई भी एलिमेंट है तो उसका पहला लेटर कैपिटल और उसके बाद अगला लेटर कोई भी हो वो स्मॉल से लिखा जाएगा, वो सारा का सारा स्मॉल से रहेगा। तो हमें ये पता है कि यहाँ पे ये हो गया कैल्शियम, ये हो गया कार्बन, ये हो गया ऑक्सीजन, यहाँ पे है हाइड्रोजन और क्लोरीन। इस तरह से अगर हम देखें तो हमारे पास पाँच आइटम है। एलिमेंट के नाम लिख लेते हैं यहाँ पे, कैल्शियम, कार्बन, हाइड्रोजन, क्लोरीन और ऑक्सीजन। ठीक है, तो अब बात करते हैं यहाँ पर इसके आगे। कोशिश करेंगे हमेशा हम ऑक्सीजन को सबसे लास्ट में, यानी हाइड्रोजन के बाद हम ऑक्सीजन को सॉल्व करें, हमेशा ऑक्सीजन को आखिर में हम बैलेंस करेंगे। तो बात करते हैं, चलते हैं। ये हो गया हमारा रिएक्टेंट साइड, जिसमें कि हमारे पास नंबर ऑफ एटम्स अभी हम नोट कर लेते हैं, और ये हमारा हो गया प्रोडक्ट साइड, इसमें हमारे पास नंबर ऑफ एटम नोट करेंगे।
कैल्शियम। कैल्शियम का यहाँ पे अगर हम एटम देखें तो केवल एक एटम है, कार्बन का हमारे पास एक एटम है, ऑक्सीजन हमारे पास तीन एटम है, हाइड्रोजन हमारे पास एक एटम है और क्लोरीन हमारे पास सॉरी एक एटम है। इस तरह से अगर हम देखें तो हमारे पास कैल्शियम एक, कार्बन एक, हाइड्रोजन एक, ऑक्सीजन के तीन और क्लोरीन के एक एटम यहाँ पे हमें दिख रहे हैं। अब हम लोग बात करें प्रोडक्ट साइड की, तो प्रोडक्ट साइड में हमारे पास कैल्शियम का एक एटम, कार्बन का एक, एक एटम, हाइड्रोजन हमारे पास दो एटम, क्लोरीन हमारे पास दो एटम और ऑक्सीजन हमारे पास यहाँ पे। अब ये देखने की बात है, अब तक तो हमारे पास सिंगल सिंगल थे, यहाँ पे ऑक्सीजन यहाँ पर भी अवेलेबल है इस जगह पर और यहाँ पर भी अवेलेबल है। हमारे पास ऑक्सीजन दो जगह है, तो अभी तक तो हमारे पास एक ही तरफ से वैल्यू थी तो हम उसको लिख देते थे। अब यहाँ पे देखना है जो ऑक्सीजन की यहाँ वैल्यू है, जैसे यहाँ ऑक्सीजन के दो एटम हैं, यहाँ ऑक्सीजन के दो एटम हैं और यहाँ ऑक्सीजन का एक एटम है, तो हम इन दोनों को प्लस करेंगे, ना कि मल्टीप्लाई करेंगे। अगर दो अलग-अलग वैल्यू हैं, दो अलग-अलग एटम दो अलग-अलग जगह पे हैं, तो हम उन्हें आपस में ऐड करेंगे कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो यहाँ ऑक्सीजन के दो एटम हैं, यहाँ ऑक्सीजन का एक एटम है, तो इस तरह से दोनों एटम मिला करके हमारे पास टोटल नंबर हो जाएंगे थ्री। तो यहाँ पे हमारे पास अगर देख रहे होंगे आप तो कैल्शियम का एक एटम, कार्बन का एक एटम, हाइड्रोजन का दो एटम, क्लोरीन का दो एटम और ऑक्सीजन तीन एटम। तो इस तरह से देखा जाए तो हमारे पास कैल्शियम बैलेंस है, कार्बन बैलेंस है, हाइड्रोजन को बैलेंस करना है, क्लोरीन को बैलेंस करना है और ऑक्सीजन क्या है, बैलेंस है। देख सकते हैं आप यहाँ पर। तो हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले हम्म, हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के लिए यहाँ पर अगर एक हाइड्रोजन है, दो हाइड्रोजन है, ऑटोमेटिक दो से मल्टीप्लाई करेंगे, दो हाइड्रोजन। कहाँ करना है तो ये फ्रंट पे करना है, यहाँ पे हम दो से मल्टीप्लाई कर देते हैं, दो से मल्टीप्लाई हो गया यहाँ पर, तो अब हो गया ये बैलेंस। लेकिन इसके साथ साथ क्लोरीन है, क्लोरीन कितना हो गया दो, और यहाँ पे प्रोडक्ट साइड में क्लोरीन कितना है दो, रिएक्टेंट में भी हमारे पास क्लोरीन कितना हो गया दो। यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई करते ही हाइड्रोजन तो दो हो गया, लेकिन क्लोरीन भी फिर दो हो गया, तो हमारे पास रिएक्टेंट साइड में भी क्लोरीन दो है और प्रोडक्ट साइड में भी क्लोरीन दो है। इस तरह से हमारे पास अब रिएक्शन बैलेंस हो गई। फिर से चेक कर लेते हैं, रीचेक करते हैं। कैल्शियम एक, कैल्शियम एक, कार्बन एक, कार्बन एक, हमारे पास ऑक्सीजन के तीन मॉलिक्यूल, अ, तीन एटम हैं, हमारे पास ऑक्सीजन के टू और वन, थ्री एटम्स हैं, तीन एटम है टोटल। हाइड्रोजन की बात करें, हमारे पास दो हाइड्रोजन है, यहाँ पर हमारे पास दो हाइड्रोजन है। अगर हम बात करें क्लोरीन की तो क्लोरीन के दो एटम हैं और यहाँ भी हमारे पास क्लोरीन के दो एटम हैं। तो इस तरह से हमारी एक रिएक्शन और बैलेंस हो गई। नोट करना हो तो आप नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट रिएक्शन देखेंगे अब हम लोग। इस तरह से हमारे पास एक अगली रिएक्शन है। यहाँ पर हमने लिया बेरियम हाइड्रोक्साइड, अमोनियम क्लोराइड के साथ रिएक्ट करके बेरियम क्लोराइड और अमोनियम हाइड्रोक्साइड बना रहा है। तो अब इसको हम लोग कोशिश करते हैं नॉर्मली बिना मेथड को, अ, शामिल किए हुए केवल देख करके और रिएक्शन को कोशिश करते हैं, नोट करते हैं। हिट एंड ट्रायल मेथड है, हिट करते हैं, ट्रायल करते हैं, देखते हैं सही होता है या गलत होता है। शुरू करते हैं। बेरियम हमारे पास केवल एक है, बेरियम यहाँ पर भी एक है, ठीक है। अब ये मेथड, ये जो है, ये इस तरीके का ये जो लिखा हुआ है, यहाँ पे अगर कुछ इस तरीके से चीज़ें लिखी हुई हैं तो इसका मतलब है कि ये टू यहाँ पे भी मल्टीप्लाई होगा और ये टू इसके लिए भी, यानी यहाँ पर ऑक्सीजन के भी दो एटम हैं और हाइड्रोजन के लिए भी दो एटम हैं। तो इस तरह से अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे ऑक्सीजन दो है, हाइड्रोजन एक है, सॉरी दो है। यहाँ पे बात करें नाइट्रोजन एक है, हाइड्रोजन चार है और क्लोरीन का एक एटम है। ठीक इसी तरीके से यहाँ पे क्लोरीन के दो एटम हैं, नाइट्रोजन का एक एटम है, हाइड्रोजन का चार एटम है, ऑक्सीजन एक है और हाइड्रोजन एक है। ठीक है, तो अब हम लोग यूज करते हैं बिना कुछ लिखे हुए ट्राई करने की कोशिश करते हैं कि कैसे हम इसको बैलेंस कर पाएंगे। तो हम इसको हटा देते हैं।
यहाँ पे बेरियम जो है हमारे पास एक है। अब हम देखेंगे ये हमारा रिएक्टेंट साइड है, वैसे तो जानते ही हैं हम लोग, और ये हमारा प्रोडक्ट साइड है। चलो देखते हैं, रिएक्टेंट में बेरियम एक है, यहां पर बेरियम एक है, बैलेंस है, छोड़ देते हैं। ऑक्सीजन हाइड्रोजन को भी छोड़ देते हैं। सबसे पहले नेक्स्ट देखते हैं, नाइट्रोजन हमारे पास एक है, नाइट्रोजन हमारे पास एक है, बैलेंस है। यहाँ पे क्लोरीन हमारे पास एक है, यहाँ क्लोरीन हमारे पास दो है, यहाँ क्लोरीन हमारे पास दो है, एक है। इसका मतलब क्लोरीन को बैलेंस करने के लिए हमें इसके सामने दो से मल्टीप्लाई करना होगा। तो यहाँ पे क्लोरीन हमारे पास दो है, क्लोरीन हमारे पास दो है, फिर से छोड़ देते हैं। बेरियम एक है, बेरियम एक है, नाइट्रोजन अब हो गया हमारे पास दो, और यहाँ नाइट्रोजन है हमारे पास एक। तो हम क्या करते हैं, यहाँ मल्टीप्लाई कर देते हैं दो से, दो से। अब देखते हैं नाइट्रोजन हमारे पास दो है, नाइट्रोजन हमारे पास दो है, यहाँ पे हाइड्रोजन, क्लोरीन हमारे पास दो है और क्लोरीन हमारे पास दो है। इस तरह से हमने सबसे पहले बेरियम, नाइट्रोजन, क्लोरीन इनको बैलेंस कर लिया, इनको बैलेंस कर लिया है। अब बचे हमारे पास हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। अब शुरू करते हैं, देखते हैं हमारे पास क्या-क्या है। रिएक्टेंट साइड में हमारे पास दो, अ, हाइड्रोजन है, यहाँ पे हमारे पास दो हाइड्रोजन है, ये टू है, हमारे पास दो हाइड्रोजन है यहाँ पे। और यहाँ देखते हैं तो हमारे पास फोर टू जा एट और टू टेन हाइड्रोजन है। इस तरह से हमारे पास यहाँ पे, अ, फोर टू जा एट और टू टेन हाइड्रोजन, और यहाँ पे हमारे पास दो हाइड्रोजन है। इस तरीके से हम अगर देखें, माफ करिएगा, यहाँ पे ये एक्चुअल में हाइड्रोजन है और हम इसको ऑक्सीजन की तरह काउंट कर रहे हैं। तो यहाँ पे हो गई दो हाइड्रोजन और फोर टू जा, अ, एट हाइड्रोजन, टोटल टेन हाइड्रोजन। यहाँ पे भी उसी तरह फोर टू जा एट, देखो यहाँ से यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा, इस नंबर से इस नंबर के साथ मल्टीप्लाई होगा, फोर टू जा एट, टोटल एट हो गया। और यहाँ से इस नंबर का मल्टीप्लाई हुआ तो plus two, total ten hydrogen. तो यहाँ पर भी टोटल टेन हाइड्रोजन हो गया और यहाँ पर भी टोटल टेन हाइड्रोजन हो गया। फिर से देखते हैं, देखिए यहाँ पे हाइड्रोजन दो है इस जगह पर, और यहाँ पे अगर हाइड्रोजन देखें तो फोर टू जा एट और प्लस टू वन जा, इसका फिर से इसमें मल्टीप्लाई होगा, टू वन जा two, total eight plus two ten. यहाँ पर दो, अब यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे भी हाइड्रोजन है, फोर टू जा एट, यहाँ का मल्टीप्लाई हुआ इसके साथ तो फोर टू जा एट हाइड्रोजन। टोटल अगर इनको ऐड करें तो यहाँ पर भी है टेन हाइड्रोजन, तो इसको हटाते हैं, यहाँ पे टेन हाइड्रोजन, फोर टू जा एट यहाँ पे और टू टेन, टेन हाइड्रोजन यहाँ पे और टेन हाइड्रोजन यहाँ पे, इस तरह से ये भी बैलेंस है। अब ऑक्सीजन की बात करते हैं, ऑक्सीजन यहाँ पे टू वन जा टू हाइड, सॉरी, टू वन जा टू ऑक्सीजन है, दो ऑक्सीजन के एटम है यहाँ पे, और यहाँ पर अगर देखें तो ये यहाँ पे ऑक्सीजन है, यहाँ पे टू वन जा टू, यानी दो, अ, ऑक्सीजन के एटम यहाँ पर भी हैं। तो इस तरह से अगर हम लोग रिएक्शन को देखें तो रिएक्शन हो जाएगी B A two N H four C L gives B A C L two plus two N H four O H. तो ये हमारी यहाँ पे नेट रिएक्शन हो जाएगी। कोशिश करते हैं इसको इसी तरह से एक और इक्वेशन को सॉल्व करने की अभी इस एग्जाम्पल के बाद। K C L O three gives K C L plus O two. कोशिश करते हैं इसको हिट एंड ट्रायल मेथड से करने की। चलिए देखते हैं। पोटेशियम यहाँ पर, क्लोरीन यहाँ पर और ऑक्सीजन, तीन एटम यहाँ पे हैं, पोटेशियम, क्लोरीन और ऑक्सीजन, ठीक है। पोटेशियम यहाँ पर एक है, पोटेशियम एटम का नंबर एक है, यहाँ पर भी एक है, बैलेंस है, हो गया। क्लोरीन की बात करें तो क्लोरीन यहाँ पर एक है, क्लोरीन यहाँ पर भी एक है, बैलेंस है। ऑक्सीजन यहाँ पे तीन एटम है, ऑक्सीजन यहाँ पे दो एटम है। कोशिश करते हैं ऐसा कोई एक नंबर से मल्टीप्लाई करने का, दोनों तरफ कोशिश करते हैं कि एक सिमिलर नंबर आ जाएगा छः। अगर हम यहाँ से टू पे मल्टीप्लाई कर दें और यहाँ पर अगर हम थ्री से मल्टीप्लाई करें तो ये होता है सिक्स और यहाँ पर भी होता है सिक्स। तो हमको यहाँ पे मल्टीप्लाई नहीं करना है, ये केवल चेक करने के लिए था। हमें मल्टीप्लाई करना होता है कभी भी बैलेंस करने के लिए फ्रंट पे, तो हमें बनाना है सिक्स। तो अगर यहाँ पे हम टू से मल्टीप्लाई करें तो थ्री टू जा सिक्स, सिक्स ऑक्सीजन यहाँ हो जाएगा। अगर हम यहाँ थ्री से मल्टीप्लाई करें तो ये हमारे पास सिक्स, अ, ऑक्सीजन के एटम यहाँ हो जाएँगे। लेकिन इसके साथ साथ हमारे पास यहाँ पोटेशियम और क्लोरीन के एटम बदल जाएँगे, क्योंकि पोटेशियम यहाँ टू हो गया, क्लोरीन भी यहाँ टू हो गया। तो हमें पोटेशियम के लिए यहाँ पे प्रोडक्ट साइड में टू का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि रूल हमें कहता है कि नंबर ऑफ, अ, जितने भी number of atom reactant side में होंगे उतने ही number of atom product side में होंगे। तो यहाँ पे हमें टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो अब यहाँ पे टू पोटेशियम, टू पोटेशियम के एटम, टू क्लोरीन, टू क्लोरीन, यहाँ पे थ्री टू जा सिक्स, सिक्स ऑक्सीजन और थ्री टू जा सिक्स, सिक्स ऑक्सीजन। इस तरह से हम एक रिएक्शन को देख करके balance करने की कोशिश कर सकते हैं।